अस्सलाम वालेकुम। Lanthanide कंपाउंड को डिस्कस कर रहे थे। आज lanthanide कंपाउंड के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने लगे हैं, वो है जी extraction of lanthanide. आप कोई भी मिनरल लो, उसमें से lanthanide को निकालना है। एक्सट्रैक्शन कहते हैं removal of lanthanide from a mineral. Lanthanides हमारे पास सारी की सारी मेटल्स होती हैं, इतनी बात हमें पता है। तो सबसे पहले एक्सट्रैक्शन की थोड़ी सी डेफिनेशन कर लेते हैं। Extraction is the process, extraction is the process, is the process, ये असल में तरीकाकार है। किस चीज़ का तरीका process? To remove, to remove निकालने का, to remove the metal from, कौन सी मेटल? याद रखिए lanthanide मेटल की बात कर रहे हैं कि ये वो तरीकाकार जिसमें हम मिनरल में से मेटल को बाहर निकाल लेते हैं। Extraction is the process to remove the metal from mineral. और जो अमूमन हम मिनरल इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो हमारे पास होता है जी मोनाजाइट, मोनाजाइट। सही, ये हमारे पास तरीकाकार है एक्सट्रैक्शन। असल में एक्सट्रैक्शन हमारे पास तीन स्टेप्स के अंदर हो रही होती है। अगर स्टेप्स की बात करूं तो एक्सट्रैक्शन के लिए तीन स्टेप्स ज़रूरी हैं। कौन कौन से तीन स्टेप्स होने चाहिए? सबसे पहला स्टेप जो है वो है concentration of mineral. First step का नाम है concentration of mineral. Second step है हमारे पास cracking of mineral, cracking of mineral. और जो लास्ट वाला हमारे पास तीसरा स्टेप आता है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसकी काफ़ी ज़्यादा हमें डिटेल करनी पड़ती है, वो है जी separation of lanthanide element. Third जो स्टेप है यह है separation of lanthanide element, separation of lanthanide element. Each step को हम अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं जी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ मिनरल की। हेडिंग दे दें जी कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल। सिर्फ इसी को आज हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर, बाकी भी मज़ीद लेक्चर के अंदर बाकी सारी सारी चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे। Concentration, concentration of mineral, mineral की कंसंट्रेशन से क्या मुराद है, पहले ये बात गौर कीजिएगा। अच्छा, मैं कहता हूँ जी मेरे पास ना क्या है कि मेटल्स हैं मुख्तलिफ और इसके साथ रेत वगैरह। देखें जब ज़मीन से हम कोई भी चीज़ निकालते हैं वो एग्जैक्ट उसी तरह तरीके से उसी फॉर्म में नहीं मौजूद है। मैं कहता जी हम कहते हैं जी लोहा जो है वो हम ज़मीन से निकाल रहे होते हैं। अब ज़मीन के अंदर हरगिज़ ऐसी बात नहीं है कि जो लोहा है वो राड्स की फॉर्म में होगा, सही राड की फॉर्म में हरगिज़ नहीं होता, छोटे छोटे ज़रात की फॉर्म में होता है, वहाँ से निकालना पड़ता है। अब जो हमारे पास मिनरल होता है ना, मैं कहता हूँ ये मेरे पास मिनरल है, ये सपोज किया मिनरल। अब मिनरल के अंदर कहीं कहीं पे हमारे पास मेटल्स होती हैं और यहाँ पर हमने एक लास्ट टाइम पढ़ी थी, जितने भी हमारे पास ये मेटल्स होती है ये lanthanide के मुख्तलिफ मेटल्स का मिक्सचर होती हैं। इसके अंदर काफ़ी सारी मेटल्स होती हैं, दो तीन या चार मेटल्स का मिक्सचर होगी। तो अब हमने क्या करना है जी, इस सैंड में से इस मेटल को बाहर निकालना है। पहला तरीकाकार यही है कि आप सैंड को अलहदा कर दो। तो इस सैंड को हम उमूमन गैंग का नाम देते हैं। इसका नाम दे रहे होते हैं, गैंग का नाम दे रहे होते हैं। ये हमारे पास क्या है, गैंग। और इसको बाकी जो हमारे पास मेटल्स वगैरह आ जाती है इसको और का नाम दे देते हैं। ये जो अलहदा किया है इसको हम कॉन्सेंट्रेशन कह रहे होते हैं, कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल। ये हमारे पास क्या है, और। भाई ये बात आपने याद रखनी है। असल में आज हमने यही तरीका का डिस्कस करना है कि आप कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल किस तरह कर सकते हैं। अगर कंसंट्रेशन ऑफ मिनरल की बात करूं तो यहाँ पे सबसे पहला जो काम करना होता है वो आपने ग्रेविटी सेपरेशन है। First of all gravity separation method is used. अब ग्रेविटी सेपरेशन में क्या होता है जी, ग्रेविटी सेपरेशन मेथड। अब ग्रेविटी सेपरेशन मेथड याद रखिएगा ग्रेविटी के ऊपर बेस करता है। किसके ऊपर बेस करता है जी, ग्रेविटी के ऊपर बेस कर रहा होता है। अब ग्रेविटी में याद रखिएगा जो चीज़ लाइट वेट होती है और एक हैवी वेट होती है, जो चीज़ भारी होगी हैवी वेट होगी वो नीचे चली जाती है, वो जल्दी बॉटम पे चली जाएगी, नीचे चली जाएगी, बॉटम पे चली जाएगी। और जो चीज़ लाइट वेट होती है, लाइट वेट यानी जो चीज़ हल्की होगी वो टॉप के ऊपर रहेगी, वो कहाँ पे रहेगी, टॉप के ऊपर रहेगी। सेम काम यही होता है कि हम ग्रेविटी सेपरेशन के अंदर एक इस तरह का टेबल यूज़ करते हैं। इस टेबल के अंदर ना बारीक बारीक से इस तरह की सुराख होते हैं, सुराख कह लें जी, बारीक बारीक सी झरियाँ सी होती हैं इसके अंदर, इस टेबल के अंदर। और इस टेबल को ना हम हिला रहे होते हैं, यहाँ पे एक मोटर लगाई होती है, ये टेबल ना ऊपर से, ये मैं बना नहीं सकता, ये इस तरह इस तरह मूव करता रहता है। सही, इस टेबल को हम विल्फली टेबल कह रहे होते हैं। क्या नाम दे कह रहे होते हैं इसको, विल्फली टेबल, जो कि इस काम के लिए ग्रेविटी सेपरेशन के लिए हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ये हमारे पास कहलाता है जी विल फ्ली टेबल। अब आपने करना क्या होता है जी, मिनरल लेना है, मिनरल लेके इसके टेबल के ऊपर गिरा देना है। अब होता यह है कि जैसे इस तरह हिलता है ना, क्योंकि हमारे पास जो इसके अंदर और होती है, मेटल्स होती हैं, सही है, जो हमारे पास मिनरल्स के अंदर मेटल्स मौजूद होती हैं वो नीचे बैठना शुरू हो जाती हैं, इस टेबल के नीचे की तरफ आ जाएंगी, जबकि जो हमारे पास दूसरी चीज़ें होती हैं गैंग वगैरह इम्प्योरिटीज़, वो ऊपर रहेंगी, क्योंकि उनकी डेंसिटी या फिर वो वो क्या रहेंगी, ऊपर रहेंगी। उनकी क्या होता है जी, डेंसिटी या फिर उनका वेट कम होता है, जिसकी वजह से ऊपर रहती हैं, जबकि हमारे पास जो मेटल्स होती हैं वो नीचे बैठ जाती हैं। इनको हम ऊपर से उठा के अलग कर देते हैं। इसके बाद इसी चीज़ को हम नेक्स्ट प्रोसेस में ले जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है जी, इस प्रोसेस को कहते हैं जी मैग्नेटिक सेपरेटर, सही है। यहाँ पे हम हमने जो और हासिल की है, अब इस और के अंदर याद रखिए कुछ ना कुछ मेटल्स मौजूद हैं, सही। अभी भी इसके अंदर कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज़ होंगी। यहाँ पे जो सैंड वगैरह होगी ना, सही, गैंग के अंदर हो गया, ये जो गैंग होता है इसको यहाँ से निकाल देते हैं। गैंग्स के अंदर क्वार्ट्स होती है, क्वार्ट्स, क्वार्ट्स क्या होती है हमारे पास, सैंड को कह रहे होते हैं, जो मट्टी होती है थोड़ी सी हल्की होती है बनिस्बत इन मेटल्स के। सो इसको हम यहाँ पे रिमूव कर देते हैं, निकाल देते हैं यहाँ से कुछ ना कुछ हिस्सा। अब बाकी काम क्या कहते हैं जी, मैग्नेटिक, अब ज़रूरी नहीं है जो आप देखिए सिर्फ उसे आप lanthanide को ज़्यादा करना चाहते हैं। अब मट्टी के अंदर कुछ ना कुछ मैग्नेटिक मेटल्स भी होंगी। अब मैग्नेटिक मेटल्स को दूर करने के लिए हमने क्या करना चाहिए, इसके अंदर मुख्तलिफ मेटल्स भी दो तरह की होंगी। अब कुछ ना कुछ इसके अंदर मैग्नेटिक मेटल्स होंगी, मैग्नेटिक मेटल्स, और कुछ ना कुछ इसके अंदर नॉन मैग्नेटिक मेटल्स होंगी, सही। अब हम क्या करना जी, हमारे पास याद रखिएगा जितने भी हमारे पास lanthanide मेटल्स होती हैं वो तकरीबन तकरीबन नॉन मैग्नेटिक होती हैं। Lanthanide जितनी मेटल्स होती हैं ऑलमोस्ट, मैं ऑलमोस्ट की बात कर रहा हूँ, सही, एक्सेप्शन हर जगह पे होती है। ये क्या होती है, नॉन मैग्नेटिक। इसलिए हम क्या करते हैं जी, मैग्नेश मैग्नेटिक सेपरेटर यूज़ करते हैं। क्या करते हैं जी, मैग्नेटिक सेपरेशन यूज़ करते हैं। मैग्नेटिक सेपरेशन यूज़ करके हम यहाँ से मैग्नेटिक और को नॉन मैग्नेटिक मेटल से अलग कर लेते हैं, या फिर हम जो lanthanide को अलग करना चाहते हैं उसको अलग कर लेते हैं। अब इसके लिए काम क्या करना पड़ता है, हमारे पास ना दो रूलर होते हैं। अब इसको गौर से देखिएगा, ये हमारे पास एक रूलर है, एक रूलर ये है, सही है। इसके इर्द गिर्द होता है जी बेल्ट, ये हमारे पास रूलर है, ये मूव कर सकते हैं। इसके इर्द गिर्द हमने डाला होता है जी लेदर का बेल्ट। ये मैं कहता हूँ जी सपोज कि इसके इर्द गिर्द मैं लेदर का बेल्ट डाल रहा हूँ, ये सही है। और ये जो रूलर है ये इस तरह मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में। अब यहाँ पे ना आपने क्या करना है, इस मैग्नेटिक और को, जो मैग्नेटिक और नॉन मैग्नेटिक और को आप अलहदा करना चाहते हैं यहाँ पे रख देना है। इसमें ये वाला जो रूलर होता है ये मैग्नेटिक होता है, ये क्या होता है, मैग्नेटिक, बस ये बात याद रखनी है। अब क्या होता है कि आपके सारे के सारे मिनरल यहाँ से यहाँ पे आगे की तरफ मूव करते हैं। अब खुद देखते जाइएगा यहाँ पे क्या काम होना है। जैसे यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आते हैं ना, सही है, याद रखिएगा यहाँ पे आते ही क्या होता है कि जो नॉन मैग्नेटिक होंगे, एक हमने बॉक्स यहाँ पे रखा होता है और एक बॉक्स हमने यहाँ पे रखा होता है, या डब्बा यहाँ पे रखा होता है, बड़े बड़े डब्बे होते हैं, सही। आप खुद देखिएगा जो चीज़ इस बेल्ट की तरफ या इस रोलर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगी वो यहीं से नीचे की तरफ गिरना शुरू होगा। यानी ये हमारे पास lanthanide होंगे वो सारे के सारे जो कि नॉन मैग्नेटिक होंगे यहाँ पे आके गिरना शुरू हो जाएंगे, जबकि जो मैग्नेटिक होंगे वो ऐसा ऐसा रूलर के साथ यहाँ पे आके गिरना शुरू होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बेल्ट नॉन मैग्नेटिक होता है, क्योंकि लेदर का बेल्ट है उसके साथ कोई भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी नहीं होती। जैसे यहाँ से ऐसा ऐसा उतरेंगे और इसके अंदर आके जमा होना शुरू हो जाएंगे। इस तरीके का हम मैग्नेटिक सेपरेशन कहते हैं। मैग्नेटिक सेपरेशन को आप यूज़ करके भी इनको अलहदा कर सकते हो। तो ये था ये हमारे पास आज के लेक्चर में। इसमें जो मेन चीज़ें हैं वो याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।